आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास टिप लेकर के आई हूँ, जिसे देखने के बाद आपकी किचन का काम, घंटों का काम सिर्फ और सिर्फ मिनटों में होगा। तो फ्रेंड्स, सभी लोग घी निकालते हैं अपने घर पे, जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो ये वीडियो देखने के बाद आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। तो आज मैं ये मलाई से घी निकाल रही हूँ। इसे ना ही हम जमाएंगे, ना ही हमें इसे मथनी से मथेंगे, डायरेक्ट मलाई से घी निकालेंगे और वो भी सिर्फ और सिर्फ मिनटों में। ये आठ दिन की मलाई है और आठ दिन की मलाई से आप लोग देखना मैं कितना सारा घी निकाल करके तैयार करूँगी। तो मैं अपने लिए मलाई का घी निकाल ही रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना ये टिप मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। इसके लिए मैंने मोटी तली का एक बर्तन लिया है और जिसमें मैं मलाई को ट्रांसफ़र कर लूँगी। मलाई को मैंने आप लोग देख सकते हैं ना ही मता है ना ही कुछ और, मैंने डायरेक्ट ही ट्रांसफ़र कर लिया है बर्तन में। अब बर्तन में ट्रांसफ़र करने के बाद इसे हाई फ्लेम पर हम रख देंगे, जिससे कि मलाई जो है वो मेल्ट हो जाए। और इसमें हम एक डालेंगे जादू की पुड़िया, जिससे कि हमारा जो घी घंटों में निकलता है वो सिर्फ और सिर्फ मिनटों में निकल करके तैयार हो जाए। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आपको वो जादू की पुड़िया पता चल सके और आप भी अपने घर किचन का काम मिनटों में करके फ्री हो जाएं। तो फ्रेंड्स, हाई फ्लेम पर हम मलाई को मेल्ट कर लेंगे और हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे, जिससे कि तली में हमारा जो घी है वो चिपके ना या जले ना, बर्तन भी हमारा साफ़ निकले। क्या होता है कि जब तली पे घी जल जाता है ना, तो उसके बाद बर्तन भी बहुत ज़्यादा जल जाता है, जिसे साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। तो फ्रेंड्स, ये हम डाल रहे हैं जादू की पुड़िया। पता है ये क्या है? एक चम्मच गेहूं का आटा। जी फ्रेंड्स, आप गेहूं का आटा डालते ही आप देखेंगे इसमें क्या जादू हुआ है, आप स्वयं अपनी आंखों से देख सकते हैं। गेहूं का आटा डालने के बाद साथ ही साथ में हम इसे चला देंगे, जिससे कि गेहूं के आटे के इसमें लम्स ना पड़े और ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और जैसे ही हम इसमें गेहूं का आटा डालेंगे वैसे ही घी हमारा सेपरेट हो जाएगा। और आप लोग देख सकते हैं जो इस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है, वो वाली प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ चुटकियों में हो गई है ना। सीरियसली फ्रेंड, यकीन मानिएगा इस जगह मैंने कोई भी कट नहीं किया है। आप लोग स्वयं देख सकते हैं चलाते ही चलाते घी कितना सेपरेट हो गया। सिर्फ और सिर्फ पाँच से छः मिनट में आपका घी निकल करके तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, काफ़ी लोग जो घी निकालते हैं उसके लिए बहुत लंबी प्रोसेस करते हैं, जैसे कि पहले मलाई को निकालते हैं, फिर उसे जमाते हैं दही की तरह, फिर उसे मथते हैं जिससे कि माखन अलग हो सके। तो फ्रेंड्स आप लोग डायरेक्ट मलाई से इस तरीके से घी निकाल सकते हैं और आप लोग देख सकते हैं चुटकियों में और आठ दिन की मलाई से, सिर्फ और सिर्फ आठ दिन की मलाई से कितना सारा घी निकल करके तैयार हो गया है ना। तो अब इस जगह पे हम फ्लेम को बंद कर देंगे और घी को अच्छे तरीके से हम ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा गुनगुना रहे बस उतना नहीं तो जो आपकी अगर प्लास्टिक की छलनी रहेगी तो वो पिघल जाएगी, है ना। तो घी हमारा ठंडा हो गया है और उसके बाद हम एक अच्छे से बर्तन में इसे सेपरेट कर लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप लोग देख सकते हैं आठ दिन की मलाई से एक कटोरा भर करके घी हमारा निकल करके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगर ये वाली टिप्स एंड ट्रिक आपको अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you.